हेलो दोस्तों, आज की हमारी कहानी के लेखक हैं महान कहानीकार मुंशी प्रेमचंद जी। आज की हमारी कहानी का नाम है आधार। चलिए दोस्तों, कहानी शुरू करते हैं। सारे गांव में मथुरा का सा गठीला जवान न था। कोई बीस बरस की उम्र थी। मसें भीग रही थीं, गौएं चराता, दूध पीता, कसरत करता, कुश्ती लड़ता था और सारे दिन बांसुरी बजाता, हाट से बिचरता था। ब्याह हो गया था पर अभी कोई बाल बच्चा न था। घर में कई हल्की खेती थी, कई छोटे बड़े भाई थे, वे सब मिलजुल कर खेती बाड़ी करते थे। मथुरा पर सारे गांव को गर्व था। जब उसे जांघी लंगोटे, नाल या मुगदर के लिए रुपये पैसे की जरूरत पड़ती तो तुरंत दे दिए जाते थे। सारे घर की यही अभिलाषा थी कि मथुरा पहलवान हो जाए और अखाड़े में अपने सबाई को पछाड़े। इस लाड प्यार से मथुरा जरा टर्रा हो गया था। गाय किसी के खेत में पड़ी है और आप अखाड़े में दंड लगा रहा है। कोई उलाहना देता तो उसकी त्योरियां बदल जाती। गरज कर कहता, जो मन में आए कर लो, मथुरा तो अखाड़ा छोड़कर हाँकने न जाएंगे। पर उसका डील डौल देखकर किसी को उससे उलझने की हिम्मत न पड़ती। लोग गम खा जाते। गर्मियों के दिन थे, ताल तलैयाँ सूखी पड़ी थीं, जोरों की लू चलने लगी थी। गांव में कहीं से एक सांड आ निकला और गौओं के साथ हो लिया। सारे दिन गौओं के साथ रहता, रात को बस्ती में घुस आता और खूंटों से बंधे बैलों को सींगों से मारता। कभी किसी की गीली दीवार को सींगों से खोद डालता, घर का कूड़ा सींगों से उड़ाता। कई किसानों ने साग भाजी लगा रखी थी, सारे दिन सींचते सींचते मरते थे। ये सांड रात को उनके हरे भरे खेतों में पहुंच जाता और खेत के खेत तबाह कर देता। लोग उसे डंडों से मारते, गांव के बाहर भगा आते, लेकिन जरा देर में फिर से गायों में पहुंच जाता। किसी की अक्ल काम ना करती थी कि इस संकट को कैसे टाला जाए। मथुरा का घर गांव के बीच में था, इसलिए उसके खेतों को सांड से कोई हानि न पहुंचती थी। गांव में उपद्रव मचा हुआ था और मथुरा को जरा भी चिंता न थी। आखिर जब दहरिए का अंतिम बंधन टूट गया तो एक दिन लोगों ने जमा होकर मथुरा को घेरा और बोले, भाई कहो तो गांव में रहें, कहो तो निकल जाएं। जब खेती ही न बचेगी तो रहकर क्या करेंगे? तुम्हारी गायों के पीछे हमारा सत्यानाश हुआ जाता है और तुम अपने रंग में मस्त हो। अगर भगवान ने तुम्हें बल दिया है तो इससे दूसरों की रक्षा करनी चाहिए, ये नहीं कि सबको पीस कर पी जाओ। सांड तुम्हारी गायों के कारण आता है और उसे भगाना तुम्हारा काम है, लेकिन तुम हो कि कान में तेल डाले बैठे हो, मानो तुमसे कुछ मतलब ही नहीं। मथुरा को उनकी दशा पर दया आई। बलवान मनुष्य प्रायः दयालु होता है। बोला, अच्छा जाओ, हम आज सांड को भगा देंगे। एक आदमी ने कहा, दूर तक भगाना, नहीं तो फिर लौट आएगा। मथुरा ने कंधे पर लाठी रखते हुए उत्तर दिया, अब लौट कर ना आएगा। चिलचिलाती दोपहरी थी। मथुरा सांड को भगाए लिए जाता था। दोनों पसीने से तर थे। सांड बार बार गांव की ओर घूमने की चेष्टा करता, लेकिन मथुरा उसका इरादा ताड़ कर दूर से ही उसकी राह छेक लेता था।
सांड क्रोध से उन्मत्त होकर कभी पीछे की ओर मुड़कर मथुरा पर तोड़ करना चाहता, लेकिन उस समय मथुरा सामान बचाकर बगल से ताबड़तोड़ इतनी लाठियाँ जमाता कि सांड को फिर भागना पड़ता। कभी दोनों अरहर के खेतों में दौड़ते और कभी झाड़ियों में। अरहर की खूंटियों से मथुरा के पाँव लहूलुहान हो रहे थे। झाड़ियों में धोती फट गई थी, पर उसे इस समय सांड का पीछा करने के सिवा और कोई सुध न थी। गाँव पर गाँव आते थे और निकल जाते थे। मथुरा ने निश्चय कर लिया कि इसे नदी पार भगाए बिना दम न लूँगा। उसका कंठ सूख गया था और आँखें लाल हो गई थीं। रोम रोम से चिंगारियाँ सी निकल रही थीं, दम उखड़ रहा था, लेकिन वो एक क्षण के लिए भी दम न लेता था। दो ढाई घंटों के बाद जाकर नदी आई। यहीं हार जीत का फैसला होने वाला था। यहीं से दोनों खिलाड़ियों को अपने अपने दांव पेच के जौहर दिखाने थे। सांड सोचता था, अगर नदी में उतर गया तो ये मार ही डालेगा। एक बार जान लड़ाकर लौटने की कोशिश करनी चाहिए। मथुरा सोचता था, अगर वो लौट पड़ा तो इतनी मेहनत व्यर्थ हो जाएगी और गाँव के लोग मेरी हँसी उड़ाएँगे। दोनों अपनी अपनी घात में थे। सांड ने बहुत चाहा कि तेज दौड़कर आगे निकल जाऊँ और वहाँ से पीछे को फिरूं, पर मथुरा ने उसे मुड़ने का मौका न दिया। उसकी जान इस वक्त तो सुई की नोक पर थी। एक हाथ भी चूका और प्राण गए। जरा सा पैर फिसला और फिर उठना नसीब न होगा। आखिर मनुष्य ने पशु पर विजय पाई और सांड को नदी में घुसने के सिवाय और कोई उपाय न सूझा। मथुरा भी उसके पीछे पीछे नदी में बैठ गया और उसे इतने डंडे लगाए कि उसकी लाठी टूट गई। अब मथुरा को जोरों से प्यास लगी। उसने नदी में मुँह लगा दिया और इस तरह हौंक हौंक कर पानी पीने लगा, मानो सारी नदी पी जाएगा। उसे अपने जीवन में कभी पानी इतना अच्छा न लगा था और न कभी उसने इतना पानी पिया था। मालूम नहीं पाँच सेर पी गया या दस सेर, लेकिन पानी गर्म था, प्यास न बुझी। जरा देर में फिर नदी में मुँह लगा दिया और इतना पानी पिया कि पेट में सांस लेने के भी जगह न रही। और फिर तब गीली धोती कंधे पर डालकर घर की ओर चल दिया। लेकिन दस के पाँच पग चला होगा कि पेट में मीठा मीठा दर्द होने लगा। उसने सोचा, दौड़कर पानी पीने से ऐसा दर्द अक्सर हो जाता है, जरा देर में दूर हो जाएगा। लेकिन दर्द था कि बढ़ने लगा और मथुरा का आगे जाना कठिन हो गया। वो एक पेड़ के नीचे बैठ गया और दर्द से बेचैन होकर ज़मीन पर लौटने लगा। कभी पेट को दबाता, कभी खड़ा हो जाता, कभी बैठ जाता, पर दर्द था कि बढ़ता ही जाता था। अंत में उसने ज़ोर ज़ोर से कराहना और रोना शुरू किया, पर वहाँ कौन बैठा था जो उसकी खबर लेता। दूर दूर तक कोई गाँव नहीं, ना आदमी ना आदम जात। बेचारा दोपहरी के सन्नाटे में तड़प तड़प कर मर गया। हम कड़े से कड़ा घाव सह सकते हैं, लेकिन जरा सा भी व्यतिक्रम सह नहीं सकते। वही देव का सा जवान जो कोसों तक सांड को भगाता चला आया था, तत्वों के विरोध का एक बार भी सह न सका। कौन जानता था कि ये दौड़ उसके लिए मौत की दौड़ होगी? कौन जानता था कि मौत ही सांड का रूप धरकर उसे यूँ नचा रही है? कौन जानता था कि जल जिसके बिना उसके प्राण ओंठों पर आ रहे थे, उसके लिए विष का काम करेगा? संध्या समय उसके घर वाले उसे ढूंढते हुए आए। देखा तो वो अनंत विश्राम में मगन था।
एक महीना गुजर गया। गांव वाले अपने अपने काम धंधे में लगे। घर वालों ने रो धोकर सब्र किया, पर अभागिनी विधवा के आंसू कौन पोंछे। वो हरदम रोती रहती। आंखें चाहे बंद भी हो जाती, पर हृदय नित्य रोता रहता था। इस घर में अब कैसे निर्वाह होगा, किस आधार पर जीऊंगी? अपने लिए जीना या तो महात्माओं को आता है या फिर लंपटों को ही। अनूपा को ये कला क्या मालूम। उसके लिए तो जीवन का एक आधार चाहिए था, जिसे वो अपना सर्वस्व समझे, जिसके लिए वो जिए, जिस पर घमंड करे। घर वालों को ये गवारा न था कि वो कोई दूसरा घर करे, इसमें बदनामी थी। इसके सिवाय ऐसी सुशील, घर के कामों में कुशल, लेन देन के मामले में इतनी चतुर और रंग रूप की ऐसी सराहनीय स्त्री का किसी दूसरे के घर पड़ जाना ही उन्हें असहाय था। उधर अनूपा के मैके वाले एक जगह बातचीत पक्की कर रहे थे। जब सब बातें तय हो गईं तो एक दिन अनूपा का भाई उसे विदा कराने आ पहुंचा। अब तो घर में खलबली मची। इधर कहा गया, हम विदा न करेंगे। उधर भाई ने कहा, हम बिना विदा कराए मानेंगे नहीं। गांव के आदमी जमा हो गए, पंचायत होने लगी। ये निश्चय हुआ कि अनूपा पर छोड़ दिया जाए, जी चाहे रहे। यहाँ वालों को विश्वास था कि अनूपा इतनी जल्दी दूसरा घर करने को राजी न होगी। दो चार बार ऐसा कह भी चुकी थी, लेकिन उस वक्त जो पूछा गया तो वो जाने को तैयार थी। आखिर उसकी विदाई का सामान होने लगा। डोली आ गई। गांव भर की स्त्रियां उसे देखने आईं। अनूपा उठकर अपनी सास के पैरों में गिर पड़ी और हाथ जोड़कर बोली, अम्मा, कहा सुना माफ करना। जी में तो था कि इसी घर में पड़ी रहूं, पर भगवान को मंजूर नहीं है। ये कहते कहते उसकी जबान बंद हो गई। सास करुणा से बेहल हो उठी, बोली, बेटी जहाँ जाओ वहाँ सुखी रहो। हमारे भाग्य ही फूट गए, नहीं तो क्यों तुम्हें इस घर से जाना पड़ता। भगवान का दिया और सब कुछ है, पर उन्होंने जो नहीं दिया उसमें अपना क्या बस। बस अगर आज तुम्हारा देवर सयाना होता तो बिगड़ी बात बन जाती। तुम्हारे मन में बैठे तो इसी को अपना समझो, पालो पोसो, बड़ा हो जाएगा तो सगाई कर दूंगी। ये कहकर उसने अपने सबसे छोटे लड़के वासुदेव से पूछा, क्यों रे, भौजाई से शादी करेगा? वासुदेव की उम्र उस समय पाँच साल से अधिक न थी। अब कि उसका ब्याह होने वाला था, बातचीत हो चुकी थी। बोला, तब तो दूसरे के घर ना जाएगी ना भाभी? माँ बोली, नहीं, तब तेरे साथ ब्याह हो जाएगा तो क्यों जाएगी? वासुदेव, तब मैं करूँगा। माँ, अच्छा उससे पूछ तो उससे ब्याह करेगी? वासुदेव अनूप की गोद में जा बैठा और शर्माता हुआ बोला, हमसे ब्याह करोगी? ये कहकर वो हंसने लगा, लेकिन अनूपा की आंखें डबडबा गईं। वासुदेव को छाती से लगाते हुए बोली, अम्मा दिल से कहती हो? सास बोली, भगवान जानते हैं। अनूपा, तो आज से ये मेरे हो गए।
सास बोली, हाँ, सारा गांव देख रहा है। अनूपा, तो भैया से कहला भेजो घर जाएं, मैं उनके साथ न जाऊंगी। अनूपा को जीवन के लिए आधार की जरूरत थी, वो आधार उसको मिल गया। सेवा मनुष्य की स्वाभाविक वृत्ति है, सेवा ही उसके जीवन का आधार है। अनूपा ने वासुदेव का लालन पोषण शुरू किया। उपटन और तेल लगाती, दूध रोटी मलमल के खिलाती। अगर अपने आप तालाब नहाने जाती तो उसे भी नहलाती, खेत में जाती तो उसे भी साथ ले जाती। थोड़े ही दिनों में उससे हिल मिल गया कि एक क्षण भी उसे न छोड़ता। माँ को भूल गया। कुछ खाने को जी चाहता तो अनूपा से मांगता, खेल में मार खाता तो रोता हुआ अनूपा के ही पास आता। अनूपा ही उसे सुलाती, अनूपा ही जगाती। बीमार होता तो अनूपा ही गोद में लेकर बदलू वैद्य के घर जाती और दवाएं पिलाती। गांव के स्त्री पुरुष उसकी ये प्रेम तपस्या देखते और दांतों तले उंगली दबाते। पहले बिरले ही किसी को उस पर विश्वास था। लोग समझते थे साल दो साल में उसका जी ऊब जाएगा और किसी तरफ का रास्ता लेगी। इस दुधमुहे बालक के नाम कब तक बैठी रहेगी। लेकिन ये सारी आशंकाएं निर्मूल निकलीं। अनूपा को किसी ने अपने व्रत से विचलित होते न देखा। जिस हृदय में सेवा का स्रोत बह रहा हो, स्वाधीन सेवा का, उसमें वासनाओं के लिए कहाँ स्थान। वासना का बार निर्मम, आशाहीन, आधारहीन प्राणियों पर ही होता है। चोर की अंधेरे में चलती है, उजाले में नहीं। वासुदेव को भी कसरत का शौक था। उसकी शक्ल सूरत भी मथुरा से मिलती जुलती थी, डील डौल भी वैसा ही था। उसने फिर अखाड़ा जगाया और उसकी बांसुरी की तानें फिर खेतों में गूंजने लगीं। इसी भांति तेरह बरस गुजर गए। वासुदेव और अनूपा में सगाई की तैयारियां होने लगीं। लेकिन अब अनूपा वो अनूपा न थी जिसने चौदह बरस पहले वासुदेव को पति भाव से देखा था। अब उस भाव का स्थान मातृभाव ने ले लिया था। इधर कुछ दिनों से वो एक गहरी सोच में डूबी रहती थी। सगाई के दिन ज्यों-ज्यों निकट आते जाते थे, उसका दिल बैठा जाता था। अपने जीवन में इतने बड़े परिवर्तन की कल्पना से ही उसका कलेजा दहक उठता था। जिसे बालक की भांति पाला पोसा, उसे पति बनाते हुए लज्जा से उसका मुंह लाल हो जाता था। द्वार पर नगाड़ा बज रहा था। बिरादरी के लोग जमा थे। घर में गाना हो रहा था। आज सगाई की तिथि थी। सहसा अनूपा ने जाकर अपनी सास से कहा, अम्मा, मैं तो लाज के मारे मरी जा रही हूँ। सास ने भौचंकी होकर पूछा, क्यों बेटी, क्या है? अनूपा बोली, मैं सगाई न करूंगी। सास बोली, कैसी बात करती है बेटी, सारी तैयारियां हो गईं, लोग सुनेंगे तो क्या कहेंगे? अनूपा बोली, जो चाहे कहें, जिनके नाम पर चौदह बरस बैठी रही उसी के नाम पर अब भी बैठी रहूंगी। मैंने समझा था मर्द के बिना औरत से रहा न जाता होगा। मेरी तो भगवान ने इज्जत आबरू निभा दी। जब नई उम्र के दिन कट गए तो अब कौन चिंता है। वासुदेव की सगाई कोई लड़की खोज कर कर दो, जैसे अब तक उसे पाला उसी तरह अब उसके बाल बच्चों को पालूंगी।
तो दोस्तों, ये कहानी थी मुंशी प्रेमचंद के द्वारा लिखी, जिसका नाम था आधार। कहानी आपको कैसी लगी जरूर बताना। कहानी पसंद आई हो तो प्लीज लाइक करना। ऐसी और कहानियों के लिए हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करना। कहानी को अंत तक सुनने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। मिलते हैं अगली किसी नई कहानी में।